A very good morning student. Today is your computer class. I am going to teach computer chapter 5 formatting in Word. इसके पहले के क्लास में हमने फॉर्मेटिंग क्या होता है और कैसे हम font size और फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं इसको देखा था। आज की टॉपिक है हमारी changing the font colour. Font colour को कैसे चेंज करते हैं? तो computer में कोई भी वर्क करने से पहले पहला काम क्या करते हैं, हम उस टेक्स्ट को, जिस टेक्स्ट पे हमें कोई भी नई चीज़ करनी है उसके लिए हम उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद font color ऑप्शन पे जाते हैं। ये आपका है ए और नीचे जो कलर बना है कैपिटल ए लिखा हुआ है, कलर बना है, ये क्या है, font color को डिनोट करता है। तो changing the font colour, font colour को चेंज करने के लिए हम या यहाँ पे क्लिक करते हैं और इसमें से जो भी कलर हमें समझ में आता है उस पर क्लिक कर देते हैं। तो उस जो जो जिस टेक्स्ट को हमने सेलेक्ट किया है उसके कलर चेंज हो जाते हैं। नेक्स्ट आपका है making text bold, italic and underline. अब bold, italic और underline क्या होता है, सबसे पहले हम इसको देखेंगे। bold क्या होता है, जो कि नॉर्मल टेक्स्ट से थोड़ा डार्क कलर में दिखता है, वो क्या होता है, bold होता है। italic थोड़ा स्लैटिंग फॉर्म में लिखा होता है, थोड़ा तिरछे में लिखा होता है, वो italic होता है। underline जो कि उस टेक्स्ट के नीचे एक लाइन खींची होती है उसे हम underline कहते हैं। bold को हम बी से डिनोट करते हैं, italic को आई से डिनोट करते हैं एंड underline को यू से डिनोट करते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं बी कैपिटल में है, वो क्या है, bold को डिनोट कर रहा है, आई italic को और you underline को। अब किसी भी टेक्स्ट पे को हमें bold या italic या underline करना है तो सबसे पहला काम क्या करते हैं, उस टेक्स्ट को जिसे हमें bold, italic या underline करना है उसे हम सेलेक्ट करते हैं। फिर अगर bold करना है तो bold पे क्लिक करते हैं तो वो टेक्स्ट bold हो जाता है। अगर italic करना है तो उस सेलेक्ट टेक्स्ट पे टेक्स्ट को सेलेक्ट कर italic पे क्लिक करते हैं और यदि underline करना है तो उसे टेक्स्ट को सेलेक्ट कर underline पे जब क्लिक करते हैं तो वो underline फॉर्म में हो जाता है।
अब क्या हुआ?
नेक्स्ट टॉपिक हमारी है क्लिक योर प्रोग्रेस. अब हमने अभी तक जितना पढ़ा है उसकी प्रोग्रेस को देखेंगे। Write the function of the following icons of the font group. अब ये सारे फंक्शन दिए हुए हैं, ये सारे फॉन्ट ग्रुप के दिए हुए हैं जिसको कि हमें इसके फंक्शन को बताना है। बी फॉर हमने बताया क्या है, bold. ए और नीचे जो कलर बना हुआ है वो किस काम आता है, तो font color को चेंज करने के काम में आता है, तो changing the font colour. I for italic, किसी भी टेक्स्ट को italic करने के लिए हम इसका यूज करते हैं। underline, किसी भी टेक्स्ट को underline फॉर्म में करने के लिए हम underline का यूज करते हैं। और ये जो नंबर लिखे हुए हैं 18 और ये, ये क्या है, ये font size को चेंज करने के लिए होता है। किसी भी फॉन्ट को अगर मुझे बड़ा या छोटा करना है उसके लिए हमें इसका यूज करते हैं। नेक्स्ट आपका है चेंजिंग टेक्स्ट अलाइनमेंट। अब हम सबसे पहले ये देखेंगे अलाइनमेंट क्या होता है। Align text left, left alignment में क्या होता है, लेफ्ट साइड की तो सारी लाइनें एकदम बराबर होती हैं, लेकिन राइट साइड में क्या है, कुछ आगे और कुछ पीछे हो सकती हैं। सेंटर अलाइनमेंट में क्या होता है कि सारे जो टेक्स्ट होते हैं वो बीचों बीच होते हैं, लेफ्ट में भी स्पेस होता है और राइट में भी स्पेस होता है, ठीक। और राइट अलाइनमेंट में क्या होता है, राइट साइड में तो सारी चीज़ें बैलेंस होती हैं, सब एक बराबर होता है, लेकिन लेफ्ट साइड में क्या है, थोड़ा आगे पीछे होता है। जस्टिफाई में, जस्टिफाई में सेम कंडीशन होती है, राइट में भी उतनी ही स्पेस होती है जितनी कि लेफ्ट में होती है, तो हम उस तरह की टेक्स्ट को हम क्या कहते हैं, justify. Uh, to align the paragraph select the text. किसी भी पैराग्राफ को अलाइन करने के लिए पहला काम हमने क्या बताया है, उसे हम उस टेक्स्ट को पूरा हम सेलेक्ट कर लेते हैं पूरे पैराग्राफ को, and click on one of the alignment, और किसी भी अलाइनमेंट पे हम क्लिक करते हैं। अगर लेफ्ट अलाइनमेंट पे क्लिक करेंगे तो इस फॉर्म में हो जाएगा, सेंटर पे क्लिक करेंगे सेंटर फॉर्म में, अलाइनमेंट टेक्स्ट पे राइट पे क्लिक करेंगे तो इस फॉर्म में, और जस्टिफाई पे क्लिक करेंगे तो इस फॉर्म में। सबसे पहला काम क्या करना है, पैराग्राफ को, अ, सेलेक्ट करना है और फिर जाके होम टैब पे जाके इसमें से जो भी अलाइनमेंट सेलेक्ट करना है वो करके हम अलाइनमेंट को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद हमारा आता है using bullet and new numbering. इस टॉपिक को हम अगले क्लास में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही।